असलाब मेकूम गाइस तो मैं आगई हूँ एक और नए वीडियो के साथ और आज के हमारे वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे कुछ बेसिक इंग्लिश वर्ड मीनिंग्स इंग्लिश टू इंग्लिश टू उर्दू और इसके साथ-साथ हम लोग कुछ वर्ड के ओपोजिट् इस फैट फगेर अब गया है तो जैसा कि मैंने वाज का हमारा वीडियो डिलेटेड है इंग्लिश से तो चल यह स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हमारे जो वर्ड शीट है उसमें हमने यह बताना है यह बताया गया है कि हम लोग इंग्लिश के वर्ड को शॉर्ट फॉर्म मे वर्ड का अंशिय। वेरी clever का brilliant वरी serious का grave यहां वरस grave के दो meaning होते हैं एक कबर और एक serious तौ यहां पे हमने serious follow use किया है very shocking का appalling, very cold का freezing, very happy का elated, very sad का devastated, very pretty का gorgeous, very big का massive, very funny का hysterical very bright ka dazzling very worried ka anxious very clean ka spotless or immaculate perfect or ideal ka impeccable in perfect condition ka ass-dain very hungry ka starving or famished लगरे विरे निए विर गर सब्स पहले जब्स और इंगली अफंड़ी झेल्टा अर का मतलब होता है हमारा, in का मतलब होता है मैं, in का मतलब होता है सराय, need का मतलब होता है मिलाना, गारा बनाना, need का मतलब होता है जरूरत होना, now का मतलब होता है जानना, no का मतलब होता है नहीं, now का मतलब होता है जानना, no का मतलब होता है लेसन का मतलब होता है कम करना, लेसन का मतलब होता है सबक, में का मतलब होता है में का मतलब होता है एहम, में का मतलब होता है आयाल, मीट का मतलब होता है गोष्ट, मीट का मतलब होता है मिलना, मैटल का मतलब होता है धात, मैटल का मतलब होता है जिर्रात, लूस का मतलब होता ह खेला ढीला लूज का हार जाना नेक्स्ट हमारे पास आते हैं ओपोजिट्स वर्ड तो सबसे पहले आते हैं नेवर का ओपोजिट आल्वेज लेट का अरली लेस का मोर मेल का फीमेल हैपीनेस का सैडनेस फास्ट का स्लो ओल्ड का यंग बोई का गर्ल अब का डाउन लेट का राइट पूर का रिच या फिर रिच का पूर लब का हैट इंसाइट का आउटसाइट बैट का गूट शॉर्ट का ताल कोस्ट अपन मैं वोमन दिम ब्राइट मैल फ्रीज टोटल पाटिल हैर देर never always tight loose huge tiny normal strange little much in out cold hot soft hard stop move begin finish visible invisible alive that north south clever stupid before after sweet sour increased reduced child adult thick thin wet dry sunny cloudy cheap expensive interesting का होता है boring many opposite होता है few और useful का opposite होता है useless तो guys अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए